आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि altovxr की headlights को स्मोक कैसे करते हैं। तो ये है गाड़ी की ओरिजिनल कंडीशन, स्टॉक headlights हैं। इसमें मैं आपको दिखाऊंगा step by step पूरा process. So let's get started. गाड़ी के टॉप पे यहाँ बम्पर पे चार प्लास्टिक बोल्ट लगे होंगे जिनको हम ओपन कर लेंगे, और गाड़ी के बम्पर के निचली साइड पे यहाँ पे मेरे पास दो स्क्रूज़ हैं, इनको भी हम ओपन कर लेंगे। अब डिपेंडिंग ऑन your country यहाँ पे स्क्रूज़ भी हो सकते हैं और बोल्ट्स भी हो सकते हैं। इनको ओपन करने के बाद हमारे पास नंबर प्लेट के पीछे यहाँ पे एक लंबा सा बोल्ट होगा जिसको हम ओपन कर लेंगे, और ये ओपन करने के बाद हमारा बम्पर एक साइड से मैंने क्योंकि खोला है तो मैंने एक ही साइड से उसको उतार लिया। इसके बाद headlights पे टॉप पे और नीचे यहाँ पे दो ये बोल्ट्स हैं, इसको भी हम ओपन कर लेंगे। और इसके बाद राइट साइड पे यहाँ पे एक और बोल्ट है, ये ओपन करने के बाद हमारी हेडलाइट बाहर आ जाएगी। इसके बाद मैं मेन हेडलाइट बल्ब का क्लिप, पार्किंग लाइट का क्लिप और इंडिकेटर का क्लिप भी निकाल लूँगा। अब इन headlights को ओपन करने के लिए मैं वो टूल्स यूज़ करूँगा जो कि हर किसी के घर में ईजिली अवेलेबल हों। तो मैं यूज़ करूँगा हेयर ड्रायर और दो स्क्रू ड्राइवर्स। हीट गन मैं इसलिए नहीं यूज़ कर रहा क्योंकि हीट गन हर किसी के घर में ईजिली अवेलेबल नहीं होती। अब हेयर ड्रायर से मैं थोड़ा-थोड़ा एरिया हीट करके स्क्रू ड्राइवर्स की मदद से उसको ओपन करता जाऊंगा। मगर ये याद रखिएगा कि अगर आप ये काम पहली दफ़ा कर रहे हैं तो ये करने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा पेशेंस और काफ़ी ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होगी। इसके अंदर लगी हुई फैक्ट्री से जो सिलिकॉन आती है उसको हेयर ड्रायर से अगर ओपन किया जाए तो वो काफ़ी मुश्किल काम है, लेकिन if you keep at it तो आप इवेंचुअली वहाँ तक पहुँच जाएंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका एक पार्ट इसके कवर के अंदर ही लगा हुआ है, जिसके लिए हम ये स्क्रूज़ ओपन कर लेंगे। यहाँ पे ये स्क्रू हम ओपन करेंगे और यहाँ से हमारा इंडिकेटर का बैक कवर निकल आएगा। इसके बाद हम चलते हैं मेन यूनिट की तरफ। मेन यूनिट पे आप पीछे देख सकते हैं ये दो स्क्रूज़ हैं जो कि हेडलाइट को टॉप और लेफ़्ट की साइड पे एडजस्ट भी करते हैं। ये दो ओपन करने के बाद हमारे पास मेन हेडलाइट का रिफ्लेक्टर और कवर अलग हो जाएगा। इसके बाद हम इस क्लिप की हेल्प से इसका पिछला बल्ब भी रिमूव कर लेंगे और इसके बाद हम करेंगे स्टार्ट मास्किंग। मास्किंग के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ टेन एम एम की ये टेप, और इसको हाथ की मदद से मैं कर्व करते करते जो एरियाज़ मुझे चाहिए कि जहाँ पेंट ना चाहे वो एरियाज़ मैं कवर अप करता जाऊँगा। आप अपनी पसंद का डिज़ाइन भी इस पर बना सकते हैं। अब जहाँ जहाँ मैं चाहता हूँ कि वहाँ पे रिफ्लेक्टिव पार्ट रहे वहाँ वहाँ पे मैं टेप से उसको कवर करता जाऊँगा। इसी तरह ये आप पे डिपेंडेंट है कि आप किस जगह को कवर करना चाहते हैं और किस जगह को वही रिफ्लेक्टिव पार्ट वहाँ पे रखना चाहते हैं। इस बात का भी ख्याल रखिएगा कि जितना ज़्यादा एरिया आपने पेंट से कवर कर दिया उतने ही ज़्यादा आपकी रात को विजिबिलिटी भी अफेक्ट होगी। अब मैं यूज़ कर रहा हूँ ब्लैक स्प्रे पेंट। इसमें आप मैट स्प्रे भी यूज़ कर सकते हैं और ग्लॉसी स्प्रे भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इस केस में मैट ब्लैक यूज़ कर रहा हूँ। स्प्रे पेंट यूज़ करते हुए इस बात का ध्यान रखें कि अपनी स्प्रे बॉटल को थोड़े से फासले से यूज़ करें और लंबे और स्मूथ स्ट्रोक्स दें।
और एक ही स्पॉट पे ज़्यादा देर स्प्रे करने को अवॉइड करें। इस केस में मैंने थ्री टू फोर कोट्स यूज़ किए हैं स्प्रे के, क्योंकि मुझे एक थिक और स्मूथ फिनिश चाहिए थी। बस कोशिश करें कि स्प्रे करते हुए डार्क स्पॉट्स भी ना बने और कोई एरिया खाली भी ना रह जाए। अब फोर कोट्स करने के बाद ये है हमारा फाइनल रिज़ल्ट। अब मास्किंग टेप उतारते हुए इस बात का ख्याल रखना है आपने कि आप मास्किंग टेप बहुत ही स्मूथली उतारनी है, क्योंकि कुछ केसेस में मास्किंग टेप ज़ोर से उतारने से कुछ कुछ पार्ट पे से पेंट भी उतर आता है। यहाँ पे अगर आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी का कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, या फिर इसको आप कम्प्लीटली ब्लैक स्प्रे से भी कवर कर सकते हैं। यहाँ के लिए भी मैंने three to four coats of paint he use किया है। यहाँ पे अगर आप चाहें तो सेंटर वाले पार्ट को और भी ज़्यादा ब्लैक स्प्रे से कवर कर सकते हैं, मगर ये याद रखिएगा कि जितना पार्ट आप ब्लैक स्प्रे से कवर करेंगे उतना ही ज़्यादा लाइट कम रिफ्लेक्ट होगी, जिससे रात को विजिबिलिटी इश्यूज़ भी हो सकते हैं। जहाँ जहाँ पे मेरा हाथ नहीं पहुँच रहा वहाँ वहाँ पे मैं कटर भी इस्तेमाल कर रहा हूँ। इधर आपने एक और इम्पोर्टेंट चीज़ का ख्याल रखना है कि आपके हाथ बिल्कुल ड्राई हों, हाथ आपके बिल्कुल गीले भी ना हों और ना ही ऑयली हों, क्योंकि जिस पार्ट पे अभी पेंट लगा हुआ है उस पार्ट पे अगर आपका हाथ लग गया तो वो उस पे से उतारना डर्ट बहुत मुश्किल हो जाता है। इसके बाद अब हम लाइट को पूरा रीअसेंबल करेंगे। रीअसेंबल करने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ ऑटोमोटिव सिलिकॉन, वो हर जगह लगा के हीट करके और मैंने कवर बंद कर दिया है। इसके बाद मैं इसको जिस तरह मैंने लाइट को निकाला था उसी तरह सारे क्लिप्स लगा के और लाइट को रीअसेंबल करके और अपनी जगह फिक्स कर दूंगा।
हमारी एक लाइट हो गई है कंप्लीट।
अबे दूसरी लाइट कौन करेगा? तो इसी तरह यही सारा प्रोसीजर अब होगा रिपीट इस लाइट के लिए। तो ये है हमारी बिफोर एंड आफ्टर शॉट्स। इसमें आप देख सकते हैं गाड़ी की लुक बहुत ही ज़्यादा चेंज हो गई है, बहुत ही डिफरेंट लुक आ रही है गाड़ी की। लाइट्स स्मोक होने की वजह से गाड़ी बहुत ही एग्रेसिव लुक देती है। तो ये सारा प्रोसेस मैं इनकरेज करूँगा कि आप लोग ख़ुद घर में ट्राई करें। इसीलिए मैंने ना तो कोई कॉम्प्लिकेटेड टूल्स यूज़ किए हैं, ना हीट गन यूज़ किया है, ताकि आप लोग ख़ुद आराम से ईज़िली हर बंदा, हर एवरेज पर्सन ये अपने घर में ख़ुद ट्राई करके देख सके। एंड I hope कि this video will be very helpful. और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस ये करके कैसा रहा।
अब हमारी ये एक लाइट हो गई है कंप्लीट। उधर करना।
ओ अच्छा।
फिर।